भारत ने तीन और शून्य से जीती सीरीज, मैन ऑफ the सीरीज की दौड़ हुई तेज, देखे टॉप सात बल्लेबाज और गेंदबाज। नमस्कार। पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा टी ट्वेंटी मैच हैमिल्टन में खेला गया। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने बीस ओवर में पांच विकेट खोकर एक सौ उनासी रनों का स्कोर बनाया। भारत की इस जीत के साथ ही भारत ने तीन और शून्य से सीरीज भी अपने नाम कर ली है। भारतीय टीम की ओर से सबसे ज्यादा रन सलामी बल्लेबाज rohit sharma ने बनाए हैं। rohit sharma ने चालीस गेंदों में पैंसठ रनों की पारी खेली है। इस पारी के दौरान रोहित ने तीन छक्के और छह चौके भी लगाए हैं। रोहित के अलावा सत्ताईस गेंदों में अड़तीस रनों की पारी विराट कोहली ने भी खेली है। लक्ष्य का पीछा करने उतरी न्यूजीलैंड की टीम ने बीस ओवर में छह विकेट खोकर एक सौ उनासी रन बनाए और इस मैच को टाई कर दिया। न्यूजीलैंड टीम की ओर से सबसे ज्यादा रन कप्तान केन विलियमसन ने बनाए हैं। केन विलियमसन ने अड़तालीस गेंदों में पचानवे रनों की पारी खेली। सुपर ओवर में पहले बल्लेबाजी करने मैदान पर उतरे न्यूजीलैंड की टीम के विस्फोटक बल्लेबाज मार्टिन गप्टिल और केन विलियमसन ने छह गेंदों में सतारह रन बनाकर शानदार प्रदर्शन किया। भारत की ओर से सुपर ओवर जसप्रीत बुमराह ने किया था। सुपर ओवर में लक्ष्य का पीछा करने मैदान पर उतरे rohit sharma और लोकेश राहुल ने छह गेंदों पर बीस रन बनाकर ये मैच जीत लिया। न्यूजीलैंड की ओर से सुपर ओवर टिम साउथी ने डाला था। सीरीज के टॉप सात बल्लेबाज। तीन मैच खत्म होने के बाद इस सीरीज में अब तक सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड न्यूजीलैंड टीम के कप्तान केन विलियमसन के नाम है। केन विलियमसन ने तीन मैचों में कुल एक सौ साठ रन बनाए हैं। दूसरे नंबर पर भारतीय टीम के खतरनाक बल्लेबाज लोकेश राहुल का नाम शामिल है। लोकेश राहुल ने तीन मैचों में एक सौ चालीस रन बनाए हैं। सीरीज के टॉप सात गेंदबाज। इस सीरीज में तीन मैचों के बाद सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड भारतीय टीम के खतरनाक स्पिनर गेंदबाज रविंद्र जडेजा के नाम है। रविंद्र जडेजा ने तीन मैचों में उनासठ रन देकर चार विकेट चटकाए हैं। दूसरे नंबर पर भारतीय टीम के तेज गेंदबाज शार्दुल ठाकुर ने उनानवे रन देकर चार विकेट लिए हैं। ये खिलाड़ी बना man of the match. Rohit Sharma ने चालीस गेंदों में पैंसठ रनों की पारी खेली, जिसके लिए rohit sharma को मैन ऑफ the match का खिताब भी दिया गया। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं, लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।